एक तरफ गाजा के रफा में हमास के खिलाफ बहुत बड़ी जंग शुरू हो चुकी है तो वहीं दूसरी तरफ उत्री इस्राइल बॉर्डर पर आडियफ हिजबुला की काट नहीं निकाल पा रहा है हिजबुला लगातार इस्राइली सेन चौकियों उसके टैंक और जासुसी उपकरणों पर मिसाइल ड्रोन और रॉकेट अटैक कर रहा है जिसकी वज़े से इस्राइल को अर्बो डॉलर की चपत तुलग रही है साथ ही उसने अपने कई सेनिकों को भी खो दिया है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने एक बार फिर इस्राइली सेना को चारों तरफ से घेर कर सिलसिलेवार तरीके से कई हमले किये हैं दरसल साथ मैं 2024 को हिजबुला ने सबसे पहले IDF की इफता मिलिटरी बैरेक्स पर कई आत्मगाती ड्रोन से हमला किया और इसी दौरान हिजबुला के ड्रोन्स का एक जुंड दक्षिणी रैमनौट नफ्ताली बैरेक्स में इस्राइल के एर डिफेंस सिस्टम आयन डोम पर तूट पड़ा जिसकी वज़ा से आयन डोम की बैटरीस को भारी नुकसान हुआ है और इस हमले के बाद दोपहर करीब एक बच कर पंद्रे मिनट पर हिजबुला ने पहले तो इसराइली पैदल सेना की आवाजाही पर निगरानी रखी और इसके बाद जैसे ही वो अल रहब मिलिटरी साइट में बंकर में जाने लगा वैसे ही हिजबुला ने उनके उपर एंटी गाइड़ेड मिसाइल से हमला कर दिया हिजबुला का कहना है कि उसका हमला टार्गेट पर एक दम सटीक लगा है और इसके एक घंटे बाद हिजबुला ने फिर से AI सुमका मिलिटरी साइट पर IDF पर एक और हमला कर दिया हिजबुला का कहना है कि ये इलाका कबजे वाले लेबनान के कफार चौबा हिल्स का है और इस हमले के बाद हिजबुला ने बड़ी ही सूजबूच के साथ इसराइली सैनिकों पर एक और बड़ा हमला कर दिया दरसल ये हमला उन सैनिकों पर हुआ जो नफ्ताली बैर्क्स में आयन डोम की बैटरी को चेक करने के लिए आए थे जो हिजबुल्ला के हमलों में शती ग्रस्त हुई थी हिजबुल्ला के मुताबिक उसने यहां IDF के जवानों पर Anti-Tank Guided Missile से सीधा हमला किया है जिसमें कई इस्राइली सेनी किया तो मारे गए हैं या फिर खायल हुए हैं और इस हमले के बाद हिजबुल्ला यही नहीं रुका उसने जिबडीन मिलिटरी बेरेक्स पर करीब 3.15 मिनट पर एक और हमला कर दिया अब आपको बता दे कि जिबडीन मिलिटरी सेन अड़े कबजे वाले शीबा फर्म्स में है और इस इलाके में मनारा सेटल्मेंट में हिजबुल्ला ने इसराइली सेनिको के एक जमावडे पर तनाधन गोले फायर कर दिये थे वहीं मेतुला सेटल्मेंट में हिजबुला ने दो बिल्डिंग पर एरिस्ट्राइक की जिनका इस्तमाल इस्राइली सैनी को द्वारा किया जा रहा था हिजबुला का कहना है कि उसके लड़ाकों ने इस हमले के साथ ही मनारा सेटलमेंट में एक बिल्डिंग को तबाह कर दिया इस बिल्डिंग का इस्तमाल इसराइली सैनी को हिजबुला के खिलाब चासुसी में कर रहे थे और इसको लेकर हिजबुल्ला का कहना है कि इस बिल्डिंग पर उसका हमला एकदम सटीक हुआ है जिसमें ये इमारत पूरी तरह से नश्ट हो गई है लेकिन इन हमलों के बीच बड़ा सवाल ये है कि जिस आकरमकता के साथ हिजबुला उत्री इसरायल पर हमला कर रहा है उसे देखते हुए ऐसा लगता है कि उत्री इसरायल का शायद ही कोई ऐसा इसा इलाका बचा हो जहांपर हिजबुला ने हमले ना किये हो और हिजबुल्ला ने इन हमलों के बीच आईडियफ रफा में अपने मकसद में काम्याब हो पाएगी या नहीं ये भी अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि हिजबुल्ला से निपटने के लिए इसराइल को अपनी सेने ताकत को दो फ्रंट में बाटना होगा पहली रफा में और दूसरी लेबनान बॉर्डर पर क्योंकि हुआ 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 है